नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा। मैं राखी शर्मा, आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, लेके हाजिर हूँ आप सबका मन पसंदीदा प्रोग्राम Yaadon Ka Safar। उजाले अपनी यादों के हमारे पास रहने दो, उजाले अपनी यादों के हमारे पास रहने दो, न जाने किस जगह ज़िंदगी की शाम हो जाए। उन यादों को समेटता फिल्मी हस्तियों को समर्पित शो, जिसमें हम सुनाते हैं रियल लाइफ स्टोरीज हमारे मन पसंदीदा हीरो, हीरोइंस, म्यूज़िक डायरेक्टर, सभी फिल्मी हस्तियों की। तो जनाब, आज यादों के सफ़र में जिस अदाकारा की लाइफ स्टोरी हम आपको सुनाने जा रहे हैं, उस अदाकारा की अदाएँ थी बेहद कातिल। जी हाँ, कातिलाना अदाओं की मालकिन थी। बड़ी बड़ी भूरी भूरी बोलती आंखें लाखों दर्शकों का दिल लूट लेती थी। जब वो डांस करती थी भरतनाट्यम या फोक डांस, तो लोग उनके साथ ही झूमने लगते थे। और जब वो मॉडर्न कैबरे डांस करती थी तो कोई भी उनको दिल दिए बिना नहीं रह पाता था, प्यार में डूब जाता था उनके। तो इस कदर लाखों फैन थे उनके फिल्म इंडस्ट्री में भी और बाहर भी। तो जनाब, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। आज जिस अदाकारा की हम आपको बात सुनाने जा रहे हैं, लाइफ स्टोरी सुनाने जा रहे हैं, वो हैं वेटरन actress राजश्री। जी हाँ, राजश्री। तो जनाब, आज यादों के सफ़र में मैं राखी ले चलूँगी आपको जीवन सफ़र पे राजश्री जी के। राजश्री वही अदाकारा जिन्होंने काम तो चुनिंदा movies में किया, मगर किए कई यादगार रोल और यादगार फिल्में। तो जनाब, करते हैं शुरुआत राजश्री जी के जीवन सफ़र की। अगर उनकी फैमिली बैकग्राउंड की बात की जाए तो राजश्री का जन्म एक महाराष्ट्रियन परिवार में 8 अक्टूबर 1942 को हुआ था। वो फिल्मी खानदान से संबंध रखती थी। उनके पिता उस समय के मशहूर प्रोड्यूसर, डायरेक्टर एवं एक्टर वी शांताराम थे। कौन नहीं जानता उनको। और उनकी मदर उस समय की बेहद खूबसूरत अभिनेत्री जयश्री थी। इनके माता-पिता की दूसरी शादी थी।
और वो दूसरी शादी से हुई संतान थी। उनका एक भाई भी था जिसका नाम किरण शांताराम था। राजश्री जी बचपन से ही अभिनय का और डांस का बेहद शौक रखते थे, या फिर कह लीजिए अभिनय और डांस की कला उन्हें बचपन से ही विरासत में मिली थी अपने माता-पिता से। और उनके माता-पिता को अपनी बेटी की इस प्रतिभा पर बेहद नाज था। इसीलिए उनके शौक को जानते हुए, उनकी प्रतिभा को, टैलेंट को पहचानते हुए उनके माता-पिता ने बचपन से ही उन्हें हर तरह के डांस की तालीम दिलानी शुरू कर दी और जल्द ही वो डांस में निपुण हो गई, परफेक्ट हो गई। कहते हैं जब हमें किसी चीज़ में इंटरेस्ट आता है वो अलग ही निखर के आता है। और वह तकरीबन 10 साल की थी जब उनके पिता वी शांताराम ने उनके लिए एक मूवी बनाई, शाम के तारे। इस मूवी में उन्होंने बतौर बाल कलाकार काम किया। तो बतौर बाल कलाकार इनकी शुरुआत हुई फिल्मों में। इसके बाद तकरीबन 17 वर्ष की उम्र में एक मूवी आई स्त्री, जिनमें इनके पिता हीरो थे और हीरोइन थी उस ज़माने की मशहूर अभिनेत्री संध्या। राजश्री जी के इसमें डांस सीक्वेंस थे जो कि बेहद अच्छे थे और दर्शकों के दिलों को उनकी ये प्रतिभा छू गई थी और कहीं ना कहीं उनकी आइडेंटिटी भी पता लगने लगी थी। इसी के साथ उसके बाद उन्होंने मूवी करी गृहस्थी, जो थी अशोक कुमार जी के साथ। अशोक कुमार जी के साथ वो इस मूवी में नज़र आई एक चुलबुली लड़की के रूप में। और उसके बाद मूवी आई घर बसा के देखो। घर बसा के देखो मल्टी स्टारर मूवी थी, काफ़ी एक्टर्स थे, एक्ट्रेसेस थे इस मूवी में, मगर फिर भी राजश्री अपनी स्क्रीन प्रेजेंस दिखाने में कामयाब रही। Yaadon Ka Safar में आज हम यादें ताज़ा कर रहे हैं राजश्री की, जान रहे हैं उनका जीवन सफ़र, फिल्मी सफ़र के साथ साथ निजी सफ़र भी। बातें हो रही हैं फिल्मी सफ़र की, तो अगर बात की जाए फिल्मों की तो उन्होंने बेहद यादगार movies दी हमारी फिल्म इंडस्ट्री को। 1964 में एस टी नारंग साहब ने उन्हें अपनी एक मूवी में कास्ट किया जिसका नाम था शहनाई, और उसमें उनके हीरो थे विश्वजीत। फिल्म पसंद की गई, मगर उस फिल्म का एक गीत था जिसमें राजश्री बेहद खूबसूरत लग रही थी। उनकी बड़ी बड़ी भूरी भूरी बोलती आंखें और साथ में हल्के नीले रंग की साड़ी डालकर मदमाती हुई जब उस गीत में नज़र आई तो लाखों दर्शकों को मदहोश करके रख दिया।
जी जनाब, वो गीत था न झटको जुल्फ से पानी। याद होगा आप सबको, क्योंकि ये गीत आज भी सबके दिलों पर राज करता है और जब ये गीत बजता है तो राजश्री का बेहद खूबसूरत चेहरा और हिरनी जैसी आंखें याद आ जाती हैं। इसी के साथ ही उसके बाद उनके पिता वी शांताराम ने एक मूवी बनाई जिसमें लीड हीरोइन के रूप में लिया राजश्री को और हीरो लिए जितेंद्र। मूवी थी गीत गाया पत्थरों ने। मूवी की स्टोरी, मूवी के गीत और साथ ही साथ राजश्री का डांस बेहद पसंद किया गया। उस मूवी में सब कुछ लाजवाब था और उस मूवी में उनकी प्रतिभा देखकर, उनकी खूबसूरती, उनका टैलेंट और जो दोनों की आपसी केमिस्ट्री थी जितेंद्र और राजश्री की, देखकर सब लोग प्रभावित हो गए। मूवी हिट हो गई और इसके साथ ही वो सबके दिलों पर राज करने लगी। जल्द ही राजश्री जी को काफ़ी movies के ऑफर आने लगे। अभी हर प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और हीरो उनके साथ काम करना चाहता था। राजश्री अपनी प्रतिभा धीरे-धीरे सब और बिखेर रही थी। इसके बाद एक मूवी आई दो दिल, दो दिल जिसमें इनके हीरो थे विश्वजीत। वो मूवी अच्छी रही, ठीक-ठाक काम किया, पर इसके साथ ही मूवी थी ब्रह्मचारी। ये दोनों मूवी साथ-साथ ही रिलीज़ हुई थी, पर जो मूवी थी ब्रह्मचारी, इसमें इनके हीरो थे शम्मी कपूर। इस मूवी ने रिकॉर्ड तोड़ सफलता प्राप्त की। इस मूवी में शम्मी कपूर और राजश्री जी को बेहद पसंद किया गया। इनकी जोड़ी को काफ़ी सराहा गया। वो तो नज़र आ ही रहा था जिस तरह से मूवी सफलता प्राप्त कर रही थी। अभी ब्रह्मचारी की सफलता के किस्से चल ही रहे थे कि राजश्री की दो movies और आ गई। एक मूवी थी सगाई और दूसरी मूवी थी मोहब्बत ज़िंदगी है। मोहब्बत ज़िंदगी है ये मूवी दर्शकों द्वारा बेहद पसंद की गई और ये मूवी भी हिट साबित हुई। इसी तरह थोड़े ही समय में राजश्री ने बेहद यादगार movies दी, बेहद यादगार गीत किए और हिट से हिट movies दी। Yaadon Ka Safar, जिसमें सुनते हैं हम यादें, यादों से जुड़े किस्से, यादों से जुड़े नगमे। तो बातें हो रही हैं आज राजश्री जी की। अभी तक हमने बातें करी उनकी फिल्मों की, गीतों की, उनके फिल्मी सफ़र की। तो अभी हम आपको बताएंगे कुछ उनकी पर्सनल बातें, उनकी निजी ज़िंदगी की। दिलचस्प बात यह है कि उनकी निजी ज़िंदगी की शुरुआत भी फिल्मी तरीके से ही हुई। उनकी एक मूवी आई अराउंड द वर्ल्ड, जिसमें उनके हीरो थे राज कपूर।
जैसा कि फिल्म का नाम है, इस फिल्म की शूटिंग के लिए ये लोग जापान, यूएस एंड यूरोप गए और फिल्म की शूटिंग के दौरान ही राजश्री जी की मुलाकात ग्रेग चैटमैन, जो कि अमेरिकन स्टूडेंट थे, उनसे हुई। मुलाकात हुई, प्यार हुआ, इकरार हुआ, दोनों डेट करने लगे, मिलने लगे। इसी के चलते चलते शूटिंग खत्म हो गई और राजश्री जी इंडिया आ गई और अपनी फिल्मों में जुट गई। और फिर अचानक से एक दिन खबर आई कि राजश्री जी शादी के बंधन में बंधने जा रही हैं अपने प्यार के साथ, ग्रेग चैटमैन के साथ। उनकी शादी उनके माता-पिता की मर्जी के साथ हिंदू रीति रिवाज से मुंबई में ही संपन्न हुई। बेहद शानदार ढंग से उनकी शादी करी गई। कहा जाता है कि लगभग पाँच दिन तक शादी के फंक्शन घर में चलते रहे। सभी फिल्मी हस्तियां इस शादी में शामिल हुई थी और शादी करते ही राजश्री जी भारत को अलविदा कहते हुए अपने पति के साथ अमेरिका जा बसी। उस समय उनकी एक मूवी की शूटिंग भी चल रही थी, नैन मिले चैन कहाँ, मगर उन्होंने शादी के बाद फिल्मों को अलविदा कहने का सोच लिया था और ये मूवी नैन मिले चैन कहाँ भी उन्होंने बीच में ही छोड़ दी और जाकर बस गई अमेरिका में अपने प्यार के साथ, अपने हमसफ़र के साथ। और इस शादी से इन्हें एक बेटी हुई जिसका नाम था चंद्रिका। बहुत ही खूबसूरत जीवन वो व्यतीत करने लगी। वहाँ जाकर वे अपने पति के साथ बिजनेस में सहायता करने लगी और एक बेहद सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन बन के उभरी। तो जनाब, अभी राजश्री जी अभी भी यूएस में यानी कि अमेरिका में अपने पति और बेटी के साथ रह रही हैं। तकरीबन 80 साल की उम्र हो चुकी है इनकी और बेहद खूबसूरत जीवन व्यतीत कर रही हैं और अपने काम से जुड़ी हुई हैं और बेहद खूबसूरत जीवन व्यतीत कर रही हैं। तो आज हमने बातें करी राजश्री जी के जीवन सफ़र के बारे में। बेहद छोटा था, छोटे समय का था उनका करियर और वो जल्दी शादी करके चली गई, अलविदा कह गई movies को। मगर जितना भी था उन्होंने यादगार movies दी, यादगार गीत दिए हमारी फिल्म इंडस्ट्री को और उस समय के बेहतरीन से बेहतरीन हीरोज़ के साथ काम किया, जैसे अशोक कुमार, शम्मी कपूर, जितेंद्र, धर्मेंद्र आदि। तो मैं आशा करती हूँ आपको हमारा ये प्रोग्राम Yaadon Ka Safar राजश्री जी को समर्पित पसंद आया होगा। हमारी सारी टीम उनके दीर्घायु की कामना करती है। जल्द मिलेंगे यादों के सफ़र के नेक्स्ट एपिसोड में एक नई कहानी के साथ, एक नए किरदार के साथ।
तब तक के लिए किसी भी इन्फो के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं info at JUS broadcasting dot com पे। खूब सारा प्यार और ढेर सारा इंतज़ार। धन्यवाद।